नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. साथियों, सबसे पहले तो आप सभी देशवासियों को बहुत बहुत बधाई, क्योंकि हमारा देश नित नई बुलंदियों को छू रहा है। वो नई बुलंदियां क्या हैं ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो साथियों, आपको बता दें, मार्च में आए हुए थोक महंगाई दर के आंकड़े यानी कि wholesale price index के आंकड़े लगातार बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं और जो मार्च के आंकड़े हैं वो चौदह दशमलव पाँच पाँच आए हैं। देश में बढ़ती महंगाई थमने का नाम नहीं ले रही है। मार्च में थोक महंगाई दर चौदह दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत दर्ज की गई है। यह बीते चार माह में सबसे अधिक है। इसकी मुख्य वजह कच्चे तेल, विभिन्न कमोडिटी की थोक कीमतों में तेजी है। सरकार की ओर से सोमवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक मार्च लगातार बारहवां महीना रहा जब थोक महंगाई दर दस प्रतिशत से ऊपर रही। इससे पहले नवंबर 2021 में यह चौदह दशमलव आठ सात प्रतिशत के उच्चतम स्तर पर थी। इस साल फरवरी में यह तेरह दशमलव एक एक प्रतिशत और पिछले साल मार्च में सात दशमलव आठ नौ प्रतिशत थी। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने कहा है कि थोक महंगाई दर में इजाफा मुख्य रूप से कच्चे तेल, प्राकृतिक गैस, खनिज तेल, धातुओं आदि की कीमतों में बढ़ोतरी के चलते हुआ है। तो साथियों, ये तो वो खबर थी जो दैनिक भास्कर ने अपने मुख्य पृष्ठ पर बताई है, लेकिन साथियों इसके अलावा भी कुछ अहम बातों पर चर्चा करना जरूरी है, क्योंकि जिस तरह से तमाम मीडिया रिपोर्ट में बताया जाता है महंगाई दर बढ़ने के क्या कारण थे, तो बड़ी आसानी से देश की जनता को गुमराह करने के लिए लॉजिक दे दिए जाते हैं। हम मानते हैं कि महंगाई बढ़ने के कोई ना कोई तो कारण रहते हैं, लेकिन साथियों यहाँ पर सवाल यह उठता है, जब देश में महंगाई चरम सीमा पर जाती है तो इस महंगाई को रोकने के लिए सरकार क्या कदम उठाती है, यह सोचने वाली बात है। आप देख रहे हैं देश में किस तरह का माहौल बनाया जा रहा है, कभी हिंदू मुस्लिम के नाम पर, कभी मंदिर मस्जिद के नाम पर, कभी हनुमान जयंती के नाम पर, तो कभी अंबेडकर जयंती के नाम पर, तो कभी अजान के नाम पर। साथियों, WPI के इन आंकड़ों को देखते हुए यह साफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस देश में तमाम तरह के सांप्रदायिक दंगे कराए जा रहे हैं, तनाव का माहौल बनाया जा रहा है। वो कहीं ना कहीं इन ज़मीनी मुद्दों से आम जनता का ध्यान भटकाने के लिए ही किए जा रहे हैं, क्योंकि इस देश में लगातार चाहे तो वो टेलीविज़न हो या प्रिंट मीडिया हो, लगातार दंगों की चर्चा की जाती है, सांप्रदायिक दंगों की बात की जाती है, लेकिन चर्चा इस बात पर कभी नहीं होती है, किसी भी टीवी चैनल पर नहीं होती है कि आखिर देश में बेरोजगारी दर कम कैसे होगी, युवाओं को रोजगार कैसे मिलेगा, देश के होनहार छात्रों को, देश के भविष्य को अच्छे शिक्षण संस्थान और अच्छे चिकित्सा सुविधा कैसे मिलेगी। इन बातों पर कभी भी किसी भी चैनल पर चर्चा नहीं होती है। साथियों, समझना आपको होगा कि किस तरह से इस देश की जनता को ये बांटने का काम ये देश के नेता कर रहे हैं। सत्ता के भूखे इन नेताओं के षड्यंत्र से आपको बचने की जरूरत है। आपको अपने अपने क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों से हिंदू मुस्लिम की बात न करके जमीनी स्तर के मुद्दों पर सवाल करना चाहिए कि आखिर हमें अच्छा रोजगार कब मिलेगा, अच्छी शिक्षा व्यवस्था कब मिलेगी, अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्था कब मिलेगी। और साथ ही उन नेताओं को भी पूछना चाहिए, अगर आपके आसपास में या आप सोशल मीडिया पर किसी भी प्रकार से आप पूछ सकते हैं जो 2014 से पहले महंगाई के नाम पर सरकार को घेरते हुए नहीं थकते थे। तो साथियों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।